नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sanskar classes पर। तो प्यारे प्यारे साथियों, आप लोगों को भली बात ही पता है, देखिए आपके एग्ज़ाम की जो काउंसलिंग दोबारा होने वाली है, कब आपकी काउंसलिंग होने वाली है, कब आपके कॉलेज अलॉटमेंट होने वाले हैं और अब आपकी कट ऑफ क्या रहने वाली है, सब कुछ आपको विस्तार पूर्वक बताएंगे। तो ध्यानपूर्वक आपको देखना है, वीडियो को ज़रूर आसानी से आप लोग देख लें। उससे पहले हम आपको बता देते हैं, जितने भी हमारे प्यारे cet वाले हैं, ठीक है, cet वाले जितने भी विद्यार्थी हैं जिनके बचे हुए पंद्रह दिन हैं और इन पंद्रह दिनों बारह दिनों के अंदर अगर बेहतरीन तैयारी करना चाहते हैं, सिलेक्शन लेना चाहते हैं, देखिए ये हमारा नंबर है, व्हाट्सअप नंबर है। इस व्हाट्सअप नंबर पर cet लिखकर, cet स्टूडेंट लिखकर हम आपको व्हाट्सअप ग्रुप के अंदर जोड़ देंगे। इस नंबर पर आप हमें एसएमएस कर देना है जो, ठीक है। उससे पहले जो भी 2023 की BSTC की क्या करना चाहता है, तैयारी करना चाहता है, तो आप लोग हमारे साथ जुड़ें और जिस कदर ये मोहतरमा पढ़ रही है उसी कदर आपको क्या करानी है, तैयारी कराएंगे, जिससे कि आपका सिलेक्शन हो सके। चलते हैं अब अपनी जानकारी के बारे में बहुत बढ़िया तरीका से आपको बताएंगे, ध्यानपूर्वक आपको देख लेना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना है। देखिए आप लोगों की BSTC की जो मेन वेबसाइट है वो हमने खोल ली है। अब इसमें पूरी जानकारी है वो आपको विस्तार पूर्वक बताने की चेष्टा करेंगे कि आप लोगों को बिल्कुल कोई भी दिक्कत और कोई भी संदेह नहीं रहना चाहिए। सबसे पहले देखिए आपके जो कॉलेज अलॉटमेंट होगी तो इस जगह आएगा आपका थर्ड लिस्ट आ जाएगी, थर्ड। देखिए यहाँ पर जैसे कैंडिडेट लॉगिन दे रखा है, एक आपका चेक रिजल्ट दे रखा है। अब जो आपका थर्ड नंबर का ऑप्शन आएगा वो आएगा आपका कॉलेज, ठीक है, कॉलेज अलॉटमेंट का आएगा, ठीक है, जो यहाँ पर थर्ड नंबर का आपका ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको सारी चीज़ दिखाई देंगी। अब आपके देखिए पहले जो आपकी तारीख थी आपको भली भांति पता है, तेईस तारीख थी। तेईस तारीख से और उनतीस तारीख तक आपकी क्या चली थी, काउंसलिंग चली थी, लेकिन इसे बढ़ाकर कितना कर दिया था, तीन दिसंबर कर दिया था, ठीक है। उसके बावजूद सभी कॉलेज अलॉटमेंट के बारे में फर्स्ट लिस्ट आने के बारे में याद कर लेना, जो आपकी फर्स्ट लिस्ट के बारे में वेट कर रहे थे सभी कि फर्स्ट लिस्ट कब आएगी, कब आएगी, कब आएगी, उसके बावजूद बच्चों को कुछ फ़ायदा करते हुए, यानी कि बच्चे जो लेट हुए ना, लेट जो बच्चे हुए हैं उनके लिए फ़ायदे वाली बात ये है, क्योंकि आप लोगों को पता है कि जब आपके दस कॉलेजों में बढ़ोतरी हुई है, दस जो कॉलेज थे उनके अंदर बढ़ोतरी हुई है और कितने सीटें बढ़ी हैं आपकी, नौ सौ, नौ सौ पचास सीटों की संख्या बढ़ी है। तो पहले जिनका सिलेक्शन हो रहा था, कट ऑफ आपकी थोड़ी सी हाई रहने वाली थी, कट ऑफ क्या रहने वाली थी आपकी, हाई रहने वाली थी, वो अब क्या हो जाएगी, आपको थोड़ी सी आपकी लो कट ऑफ हो जाएगी। तो ये थोड़ी सी आप लोगों के लिए एक राहत भरी सूचना है जो कि आपको मिल चुकी है। अब सबसे बड़ी महत्वपूर्ण बात यह है, देखिए आज आपकी 24 तारीख हो गई है, तो देखिए अब ये जल्द से जल्द आपकी प्रक्रिया को पूरा करेंगे क्योंकि ये पहले ही बहुत टाइम खींच चुके हैं। तो देखिए या तो आपकी कल से, मतलब 25 तारीख से, 25 तारीख से या आपकी 26 तारीख से, मुझे लगता है कि कल से ही, ठीक है, कल से या फिर आपकी एक आध दो दिन लग भी सकता है, लेकिन मुझे लगता है कि जैसे कि कल से। और उस कल के बारे में ये है कि कल से अगर आपकी काउंसलिंग प्रक्रिया दोबारा स्टार्ट होगी, दोबारा होगी, आप लोगों को पता है दोबारा, ठीक है, दोबारा जब काउंसलिंग स्टार्ट होगी तो जाहिर सी बात है पाँच से और छः दिन का तो टाइम लगेगा ही लगेगा। वही आपकी प्रक्रिया एक तारीख तक, मतलब मान लो आप इकतीस दिसंबर तक तो आपकी होगी होगी। इकतीस दिसंबर के बाद आपके जो फर्स्ट जो काउंसलिंग प्रक्रिया ख़त्म होने के बाद एक से और पाँच या फिर मान लो आप जो दस के बीच के दस से पहले पहले आपकी फर्स्ट लिस्ट आ जाएगी। फर्स्ट जो आपकी लिस्ट है ना, फर्स्ट लिस्ट, ये दस तारीख से पहले पहले आपकी आ जाएगी। इसलिए आप लोगों को परेशान होने की बात नहीं है। और जो पहले कट ऑफ रहने वाली थी, जब ये दस कॉलेजों को मान्यता मिली है, इससे पहले जो आपकी कट ऑफ रहने वाली थी ना, वो आपकी ज़्यादा रहने वाली थी, ज़्यादा उसी की रीज़न की वजह से अब आपकी क्या होगी, दस कॉलेज बढ़ी हैं तो आपकी अब क्या होगी, कम कट ऑफ रहने वाली है, ठीक है, तो थोड़ी घनी कम रहेगी। राहत वाली बात है आप लोगों के लिए, घबराएगा नहीं। और जिन्होंने तैयारी 2023 के बारे में आप ये नहीं करना है कि नहीं अभी तो हमारे पास चार महीने हैं, तीन महीने हैं, नहीं, अभी से तैयारी को आरंभ कर देना। अगर आप जीतना चाहते हैं, यकीनन ही आप सिलेक्शन लेना चाहते हैं, तो 2023 का अभी से आप अपने आप को सुदृढ़ बनाना आरंभ कर दें, क्योंकि अभी से एक नींव के अंदर अगर पानी नहीं देंगे तो वो नीम का पेड़ फल नहीं देगा, निबोड़ी जो होती है वो भी नहीं दे पाएगा। इसलिए अभी से आरंभ करें और आपके सिलेक्शन के लिए बेस्ट कंटेंट, बेस्ट टारगेट लेकर चलेंगे, क्योंकि अब की बार आपको विजय भव बनाना है, ठीक है। जानकारी में कोई भी कहीं भी कोई दिक्कत आई हो तो आप हमें कमेंट करके बता देना, हम आपके आ, समस्या को सुनेंगे। कोई भी आपको दिक्कत है, किसी की किसी बात को आपको परेशानी है, कमेंट करके बता देना, हम आपके सारी समस्या का समाधान भी करेंगे और आपकी बात भी सुनेंगे। तो thank you, धन्यवाद, दिल से आभार और शुक्रिया।